तो हेलो वर्ट सब गाईज कैसे आपसे लोग उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे तो आज हम दुबारा से खेलने वाले हैं दा लाश्ट आइलेंड आप सरवाइबर तो पिछली बेडिया में आपको याद होगा कि हमने एक बेस परेड किया था और उसमें से हमको सिर्फ 20% लूट मिला था तो आज हम दुबारे से उसी बेस परेड करने वाले हैं यार इस बार तो इस बेस का हमको पूरा लूट लेके जाना है अपने बेस पर वैसे तो यार इस बेस में कुछ खास होगा नहीं मुझे पता है अगर बॉम अगरा मिला तो वही लेके जाएंगे बाकी तो कुछ भी नहीं लेके जाएंगे तो आज हम इस बेस परेड करेंगे और अपना बदला पूरा करेंगे तो बदला यार क्या है आप सोच रहे होंगे बदले का बात क्यों आ गया तो मैं आपको बताता हूँ बदला कैसा लेना है तो बात ऐसी है कि ये इधर अरिया में जो अपने बेस बनाया ना इसने इससे थोड़े से दूर पे एक और बेस है जो की हमारा है तो ये बेस तो यार बना लिया बेस बनाया वो बुरी बात नहीं है इसने बेस बनाके हमारे यहां का मतलब यह समझो यह अरिया अपना है तो अपने अरिया में इसने अपना बेस बनाया और यहां का सारा फार्म जितना भी है सल्फर आइरन यह सब साला माइन कर लेता था और मुझे आता था बहुत ज़्यादा घुसा तो मैंने बोला यार अंकु भाई से बात किया बोला इसका बेस सबसे पहले उडाना है यार उनने बोला ठीक है जाओ उडादो उनने बोला यार बड़ा बेस है नहीं मैं उडा देऊंगा अब को कोई दिक्कत है नहीं नैंने बोला याइर बड़ा बेस है नहीं वैसे भी मुझे इतना इंट्रेस्ट नहीं आ रहा है क्योंकि यार इनको ना क्या है कि वो माइलेक्ट करना है तो आपको तो पता होगा पिछले दो वीडियो माइल क का ही था तो मायनकराफ में उनको यार सुरू से बहुत ज़ादा पसंद है और फिर से вो मायनकराफ में एक आमबेक कर लिए है और मायनकराफ का वीडियो ही मतलब आपको चैनल पे देखने को ज़्यादा मिलेगा क्योंकि यार वो मायनकराफ एंखेलते रहते हैं और साइध इसके बाद मैं भी माइनग्राफ खेल लूँ या फिर ये भी खेल सकता हूँ जो मेरा मन कर दे यार आप कमेंट में बताओ मुझे माइनग्राफ खेलना चाहिए या फिर ये खेलना चाहिए अंको भाई तो अपना माइनग्राफ में चले गए उनसे खास उम्मिद मत रखना आप कोई फैदा है नहीं उम्मिद रखने का क्योंकि तो यार बॉम लगाते हैं बताओ ये देखो तीनों डोर टूड़ गया है कितने काम की बात है यार तो आपको क्या लगता है यार कि मुझे क्या कहलना चाहिए मुझे तो यार ये गेम बहुत पसंद आगया शुरू में मुझे ये गेम कुछ खास नहीं लग रहा था पर अब तो मुझे कुछ पसंद आगया गेम जैसे तो यार मैं फिरफायर भी खेलना कम कर दिया हूँ पहले तो फिरफायर खेलता था इस गेम कितना पसंद आगया मैंने फिरफायर भी छोड़ दिया प्लब छोड़ा नहीं हूँ बस कम केलता रहता हूं यार यार ये बस तूट नहीं रहा है यार ये क्या खाके आया ह तूटना तो इसको है आज अरे नेट इस भी होता यार तो जाना चाहिए पर चलो वैसे यार पिछली वीडियो जो था दो माइंड्राफ का उस पर सपोर्ट दिखाने के लिए ठाइंक्यों यार सब का जो भी जो भी थे इस वीडियो पर सबने अच्छा अच्छा कॉमेंट भ देना यार कि आपको मेरा बॉइस कैसा लगता है या फिर आपको मेरा वीडियो देखना अच्छा लगता है या नहीं तो वैसे तो यार बेस तो कंप्लेट हो जाएगा मतलब बेस रेड तो कंप्लेट हो गई केबिनेट यार उम्मिद तो यहीं पे था पर केबिनेट मिला अमshe with a whole with a pit मैं शोच रहा हुँ ऊपरी देखता हूँ साइद ऊपर भी हो सकता है इसका केबिने अम्हों यार मुझे मझे पता नहीं है रोकियों में ऊपर भी केबिनेट होता या नहीं पर देखता हूं की लग सकता क्योंकि यार कैबिनेट उड़ता तो लूट रहता उपर इचे कड़ता हूं मुझे लगता है इस में रोकियों में लग जाता यार उपर कैबिनेट तो मैं चिक्कल लेता हूं एक पार वैसे यार आपको बैक्ग्राउंड में बहुत सारे सुन्ट सुन्दे को मिल लेंगे उसको इगनोर करना यार क्योंकि यार तोड़ा गाउं एरिया से हो ना तो ऐसा होता रहता है और घर के पास में घर बन रहा है ना वहां पर भी काम चल लए ना वहीं देखो भाई इसने से कि लगाने को कुझे वह यार एंगल नहीं होता है और क्या करूं करता हूं यह अरी तो केचिस्ट खाली है लोक भी नहीं लगाए चलो इसे अपना दोस्त अभी आया नहीं यार ऊपर से रेड करेंगे काइस क्योंकि यार उपर करना है क्योंकि मुझे लगता है वैसे तो यार 2C4 में तो तूड़ जाने चाहिए तूड़ जाई हो भाई आजयो भाई नहीं मानेगा लगता है एक हाईनमेट लेके ओड़ाने कलए है में अधाम बीताव हो लग रहा है उपर जाने के लिए ओर यार वह चलो मेरे पास तो सीड़ी है आही में और रायट वाले से और बीच में लगाते हैं देख दोनों तूटेगा मित्त मुझे रायट वाले वैसे को नोड़ तो दोनों तूड़ गया पर केविनेट मुझे दोनों नहीं लगा रहा कि ए मेरा दोनों मीद था याड दोनों खराब हो गया बताओ मैपिशेष्ट वगर हमें लूट देखते रहते हैं चेस्ट में क्या मिलता है वुषे तो खाक लूट मिलेगा नहीं मुझे बता है पूर के है चेस्ट यार हमने पिछली बेर भी लूट रेट किया था कुछ खास नहीं थे बस जीपी थोड़ा बहुत थे उसमें से भी 10-15 जीपी थे जिसमें से हम लोग को 4-5-6,000 ही मिला था जीपी साइद उससे भी कम मिला था क्योंकि इस बार तो इस पर क्या ही होगा जब पिछली बेर खास नहीं था ये इसने भी बेस इसलिए बनाया था याप एर फार्मिंग करने के लिए यसे मैंने बनाया ना वहाँ पे साध आपने देखा नहीं होगा और साध आप देख में नहीं पाऊ गया आप क्योंकि यापी यार वह बेस्ट मैंने उड़ा दिया तो आप कहां से देखो क्योंकि यार यह इस सर्वर का लाश्ट वीडियो होगा आपको हम अपना बैज भी ने निकालेंगे क्योंकि यार मांकु भाई तो चले गए माइंड ग्राफ में और हम कैसे निकाल सकते हैं फिर बैज को इसलिए इस बेस को रेड करते हैं फिर उसके बाद आपको मॉस्टर किल करने जाएंगे और वो कोई नॉर्मल मॉस्टर नहीं होगा गाईज आप गैस करो कौन सा मॉस्टर रोचकता यह जान लो इस गेम का सबसे खतननाग मॉस्टर वही है बस आप यह जान लो इजी और अव कैबनेट खोषते हैं देखते हैं किसको किसको पता है इस गेम में तीसरे मॉस्टर के बारे में दो मॉस्टर को तो सब जानते हैं मैची और एवेंजर सौरी क्या बोलते हैं उसको वैसे तो गाईज मैंने वो इस गेम में तो दो ही मॉस्टर मारें एक एवेंजर और एक तो कैबिनेट तो मुझे ही पता यार इदर ही होना चाहिए पर यह मिल नहीं रहा है यह इसके पीछे ही हो गाया तूट जाना चाहिए एक में लोग आइस तूटा नहीं यह दोनों मेरा दोस्त बोलता है बीच में लगा और दोनों वाल टूटेंगे उन्हें बोला हाँ यार यह भी अच्छा इडिया है लगाते हैं यह तूट तो जाएगा कैबिनेट इस बार तो मिलना चाहिए पक्का लोग आइस कैबिनेट भी मिल गया कैबिनेट तोड़ते हैं और बेस उडाते हैं और क्या इसे तो मेरा दोस्त भी देख रहे हो आप डबल यूजी चला रहा है उपतने क्यों मैंने यार दिया थे पर वो यूजी चला रहा है लोग भी चलाने लगा क्यूवी जाएड उसने चलो गाइस कैबिनेट तोड़ गया कैबिनेट लगाते हैं अरे लगता है दोस्त ने लगा दिया मेरा यार चलो उसने लगा दिया और उसने तो भी टर्प दिया नहीं है पर दे देगा गाइस कोई दिक्काद वेजे देगा भी नहीं तो उड़ाया मैं उड़ाऊ बात एक कि यह的是 ने कैविनेट इर्या ही फूला थिया ईड़ा दिया वाए चरो मैं अपना केविनेट लगाते हैं जो घूंत को Creating a कि बस इसका हम लोग का बेस उड़ाने से मतलब था लूट से तो मतलब है नहीं क्योंकि यह आज के मतलब है यह हम लोग का लाश्ट है इस सरवर का फिर उसके बाद अपना बेस भी सब कुछ उड़ा चुके हैं हमने रिकॉर्ड भी किया था अपना मेन बेस उड़ाय थे और म मैंने अपना बेस उड़ाते से मैं आपको दिखा नहीं पाया यार क्यों मैंने रिकॉर्डिंग किया था यार मैं बहुत उम्मीद से था कि मैं आपको दिखाऊंगा तो मैं सोचा था इस वीडियो थोड़ा लंबा भी हो जाएगा और आप तो गैस सैद काफी लोग ने तो अब समझ गए होंगे कि अब हम कहां पे किस मॉस्टर को किल करने आए हैं और जिनको नहीं पता है मैं बता देता हूँ छोड़ो गाइस मैं क्या बता हूँ यार आप ही गेस करो ये कौन सा मॉस्टर है और जिनको पता है यार कमेंट में लिख दो कमेंट में बता दो कि कौन सा मोंश्टर है इसका नाम क्या है और आज तक किसी ने इसको किल कर पाया या नहीं आप लोगों का तो पता ने यार पर ये बताओ कि हम इसको किल कर पाएंगे या नहीं आपको क्या लगता है हम तीन और हम तीन कौन है मैं आपको बता देता हूँ एक मैं हूँ और एक है अपने विकरम भाई और एक डार्क को तो डार्क भाई मतलब डार की बनाम का बन्दा है आप तो उसको जानते नहीं होंगा मैं कभी और आपको इंट्रोड़ेक्शन करा दूँगा तो यार मैं इसके बारे में क्या ही बताओं इसका टिपसें ट्रिक क्या ही दू मारने का भी तक तो मैंने एक बार भी नहीं मारा है बस ट्राइ किया है बट यह मार नहीं पाया हूं इसको वैसे तो मैं इस से बचने का आपको तरीका बता सकता हूँ बस इसके पीछे पीछे घुमते रहो जब यह फायर करे और लेजर जब मारता है तो इधर उधर घुमते रहा करो और बाकी यार इसको काम यही रहता है कि इसका चार पिलर जल्दी से तोड़ दो जब वो अंदर जाता है जब इसके पिलर अंदर आते है ना तो मतलब यह जब यह अंदर जाता है तो इसको पिलर बाहर आते है तो इस पीलर को आपको तोड़ना रहता है इसके चार पीलर होते हैं भी आपको वीडियो में देखने को तो मिलेगा वैसे आप बताओ कि हम इसको किल कर सकते हैं या नहीं आपको क्या लगता है मुझे तो लगता है यार मैं किल कर दूंगा क्यों हम तीन लोग हैं और एजी होना चाहिए यार तीन कील कन मशलाब तीन लोग को मिलके एक को मौस्टर को मानना वेसे तो यार इस गेम का सबसे खतरनाग मौस्टर यह है सबसे ज़्यादा मोग से के लिए लगता है तो वैसे तो यार डैमेद दिखो मुझे देते जा रहा है ये पर मैं भी बज जा रहा हूँ क्योंकि मैं यार मेरे डिकिट भी मेरे पास नहीं है तो मैं उसे डार्क से मांगता हूं मेरे डिकिट दो यार मैं उसे बोलता हूं अपर उसने मुझे मैरे डिकिट दिया तैầ नहीं है यार फिलतास कि मैं यहां पर गिरा दिया इसके रागे तोड़ने लगता है तो मैं मैं भी बोला यार की पीलर पर ले तोड़ लेते हैं फिर उसके बाद जाकर देखेंगे कि तो यार देखो जैसे हमने फिलर तोड़ा ना यहां पे इतने सारे लाइन माइन आ गए हैं और मैने बोला सबसे यह बस्ट के रहना लाइन माइन से पड़े हुए जो है वह जैसे उसके पास जाना फिर दूर भाग जाना वनना तो नौक हो जाओगे दूर तक यपनक्टी जा लो नॉक भी हो गए यार, नॉक तो हो गए पर रिवाइब भी मिल जाएगा सायद, अरे दोनों भाई, दोनों बंदे डाउन हो गए, बस ये एक बार अंदर चला जाए ना, तो इन दोनों का रिवाइब कर दो, चला भी गया, यार मुझे पता है यार, कि कि ये इतना जो है वो तो है ही खतर ना ग्यार मुझे पता है पस इससे बचने का टीप सेंट रिक है इस पे थोड़े से पास जाके फिर तुरन दूर चले जाओ माकी हेल्थ वगर्ण ये तो बढ़ा ही रहे है यार माकी देखो मैंने फिर से उसको लगा के फिर दूर भाग गया अरे यार अपने टीम मेट फिर से चर गया यार ये तो मेरे वज़े से ही मर गया मैंने उस सोचा उस बम को डिश्ट्रॉय कर दूँ क्योंकि मतलब उस पे जाके दूर चला जाता तो फट जाता फिर रास्ता के लिए रोता थोड़ा वैसे तो यार फिर से रिवाइब हो जाने चाहिए यार विकरम भाई क्योंकि ये अब थोड़े दिर में ये अंदर जाने वाला है चलो यार रिवाइब तो हो जाएंगे वैसे वैसे रिवाइब हम दूरो में से कौ warning कर रहा है यार पत नहीं चलना है पर मैं भी सोच रहा हूं ना छोड़ो क्योंकि अगर मैं रिवैब ने कर रहा तो दिक्कत होगा वैसे तो रिवैब तो वही कर रहा था यार जो मैं बोलता हूँ इन लोग को यार ये फिलर तोड़ने के लिए लोग बोलते हैं मैं हेल्थ बढ़ालू पहले लोबा गाईस फिलर भी अंदर चला गया यार तो यार जितने भी लोग वीडियो पे नही हो तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो मैं वीडियो को सब्सक्राइब करने के लिए वोलने वाला था यार मेरा जुबान बहुत जाता है लड़ खडाता है यार क्यूंकि मैं genial Gray टे आता है ना आपके पास वैसे यार आप कमेंट में एक बाद जरूर बताना यार कि क्या मुझे अपना वाइस में वीडियो डालना चाहिए या फिर नहीं आपको क्या लगता है क्या मेरा वाइस इतना है कि मैं इस चैनल पर अपने वाइस में वीडियो डाल सकता हूं या फिर नहीं एक बाद ये बता देना यार मुझे वैसे यार देखो टैमिस तो बहुत खतरनाग दे रहें टिम मेट सब अच्छे अच्छे गन मैंने उनको दिये हैं 50 गोली रिलोड होता है उसमें टोटल ऐसी एक बार गार इसको किल कर दिया ना यार तो मेरा फर्स ٹाइम होगा इसको किल कर ना क्योंकि मैंने भी अभी ता कि जितने भी बार ट्राइके包 का Ladies ना काम रहा है मेरा कोझिस क्योंकि यार मैं इसको मार देता हूँ ते मैंने पिछले बेर भी तीन फिलर तोड़ दिये थे और फिर मर गया था मैं क्योंकि निखिल भाई थे और मैं था मिंस मैं नहीं था वो अंकु भाई थे सॉरी यार निकल भाई थे और अंकु भाई थे ट्राइ किया था और निकल भाई मर गये थे मास्के होजे से उसके बाद अंकु भाई ने तीन फिलर तोड़ दिये थे चौथे फिलर का आद हल था और उनका मास्क भी तूड गया था उन्होंने भी त्यान नहीं दिया रेडियेशन से मर यह देखो गाइस यह टूटा ना फिर से लाइन मैंने वगर फैल गया होगा चाहरो अरे यार दोनों टीमेट डाउन होगा एक तो मर भी गया यार गाइस चलो वैसे तो साइद मैं इसको रिवाइब दे दू यार टार्क को पर यार यह देखो इसका डैमेज बस बच जाये वो अरे यह वह तो सफ रिवाइब हो गया बहस सही ते यार सrain formerly त geography था मुझे पता नहीं था बस इससे बचेंच नहीं दो मुझे मैं मर गया तो यह गेम गया यार कमस्टर मादा मारना फिर ऐसा मुझे लगता है पर साइद इन लोग मेरे बीना भी मार सकते हैं इसको विसे गाइज जार क्योंकि मैं इसलिए बोला तो मर गया, मैं भी मर गया, तो अक्यला वो क्या ही कर लेगा जा सकते हैं बाद जो थे इस पर तो यह फिल पर नहीं टूटा, अगली बाद ट्राइ करते हैं यह आगे अपना स्वागत करने अगर तो यार वो छोड़के चलो गया तो है बहुत सारा उसका एमो हम लोग यूज कर सकते हैं अगर एमो कम पड़ा तो इसे तो गाइज मैं मरने वाला हूं यार मुझे लग रहा है है दस एच्च भी बचिय ए मेरी अमwegen we are owner Marne possibility लगा अभाले अहल पहले अर्विमर गया न मैं तो कि दिक्कत होगा बाइब को दिक्कत होगा रहे क्यासव भी हल्त बढ़ाने लगा पहले पिलाण तोड़ लेता भाई लो जैर मैं अनलुद बढ़ाता हूं अब कणि कै Aah unbelievable है तो यार जितने भी लोग है यार वीडियो पे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना यार चैनल पे नए होतो चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसे मैंने दो बार बोल दिया है आर पर आप लोग करता है तो बोलेना पढ़ता है अगर आप हमको यार दिल से सपोर्ट करते हो तो एक बार एक लोग को मतलब तुम्ही इस वीडियो को सेर जरूर कर देना यार ताकि थोड़ा सा हमारा व्यूस भी बढ़ जाएगा यार और आम लोग को थोड़ी और मोटिवेट हो जाएगे आप अगर सेर करोगे ना गाइस तो आपको दो दो तिन तिन गल्फेंड मिलेंगी अगर आप चाहते हो तो वैसे तो पीलर तूट जाना चाहिए इस बार अरे यार बच गया थोड़ा सा अलत का बचा है वो बस अरे तूट गया गाइस वो वो अंदर जाके तूट गया कैसे जटका तो आया है साइट तूट जाना चाहिए वो पीलर बाकि देखते हैं इससे बचना है गाइस यह इस पीलर का हेल्थ फुल भी नहीं टूट आएगा इस नहीं टूटा है लो अब टूटने वाला है तूट गया अब चे दूर जाने तो यह देख रहो जितना भी जितना बार भी पिलर तोड़ोगे ना सी फॉर यह फैल लागा पुरा चारू तरफ सी फॉर हो जाएंगे आयो सी फॉर क्या बोलना हो मैं लाइन वाइन हो जाएंगे सारे सुरी का इस मैंने यार तोड़ा गलत वोल दिया तो यार यह भाई बच गया बाल बाल साथ अच्पी का बचा हो यार इससे में मेडिकिट मांगता हो यार यह देता नहीं है चलो देने वाला है इसको इतना टैम लग रहा है भाई धर आजा चल दी से उन मर जाएगा तूभ अब यह अंदर जाएगा तो ही देगा भाई अरे में नौक भी हो गया बाई रिवाइब हो जाओंगा बस यह फिनिस ना करें मॉस्टर बस तो ओके गाई यार आपको बहुत जूख के साथ बताना पढ़ रहा है यार कि मैं आपको पूरा वीडियो नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि मैंने वीडियो को दो पार्ट में रेकॉर्ड करें ता और यह जी आपको फूरा वाला पार्ट सेब नहीं हुआ यार तो सुरी यार मैं आपको पूरा वीडियो दिखाने पाऊंगा तो अगर आपको इस वीडियो में थोड़ा बहुत भी मजाया हो यार तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों को सेयर जरूर कर देना यार जिससे हम लोगों को बहुत मोटिवेशन मिलता है यार तो फ्लीज यार सेयर तो जरूर करना तो थांक्स पर वाचिंग इस वीडियो एंड लव यू आल और लिख वीडियो मिलते हैं फिर टेक क्यार बाइबाइबाइ जो चुट झाल बाइबाइबाइबाइबाब बाइब कर देट चाले नाव एंगेशना बाहान Państwo बाहाने है झाले बाहा है झाले यार दोहा है लगम चीम घलाएबर लगों कोच्ट आार बावों को संद कमझे नास्मना